कच्चे तेल की बात करेंगे वह उससे पहले एक बार निया नाच्रल गास के बारें में बताईए क्योंकि रोज हम बड़ा आक्शन इसमें बनते हों देख रहे हैं 9-10 महीने की उचाई पर इस समय ग्लोब मारकेट्स में दाम चल रहे हैं क्या चल रहे हैं येस नाच्रल गास की बात करें 9 महीने की उचाई पर है यॉरप में गास है वो 6-7 महीने की उचाई पर है हमारे मारकेट की बात की जाए तो अब हम 300 रुपए के करीब हैं सेक्स पर अगर बात की जाए 285-90 के आसपास ट्रेट कर रहे हैं और एक ही महीने में 35-40% तक का अपसाइट कीमतों में आया है ये आया कहां से दरसल अमेरिकी एनरजी एजनसी को रिकॉर्ड खपत का अनुमान यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस साल EIA के अनुसार गैस की जो खपत है अमेरिका में वो 90 बिलियन क्यूबिक फीट की तरफ जा सकती उसको पार होनी की संभावना है अफकोस जो इमीडियेट अपसर जिसको मिला है वो इसराइल हमास यूद कॉन्फिक्ट की वज़ा से मिला है कुछ सप्लाइ प्रभावित होने की चिंता है क्योंकि शेवरोन ने यहाँ इसराइल में जो उनकी टमार गैस फील्ड है उसको वहाँ की सरकार ने तत्काल प्रभाव से बंद कर दिया जब यह वहाँ पर हिंसा छिडी तो as a safety यही नहीं Baltic Connector Pipeline जो की Baltic Sea से होती हुई Finland से Estonia के तरफ जाती है उसमें leak पाई गई है और यह कहा जा रहा है कि शायद यह naturally नहीं हुई है यह की गई है कुछ गरबड़ी तो अब वो pipeline बंद कर दी गई है तो Baltic States के लिए थोड़ी दिक्कत यहाँ हो सकती क्योंकि महीनों लगेंगे उसको ठीक होने में ठंड बढ़ने के आसार है कुछ बहतर मांग Northern Hemisphere में आ सकती है अफकॉस डॉलर इंडेक्स और अमेरिकी ट्रेजरी इल्ड जो दबे है उसका तो यहाँ सपोर्ट मिला ही है अमेरिका में गैस भंडार है वो कुछ कम बढ़ा दर्ज कर सकता है और यहाँ से डिमांड सामने अच्छी आ रही है उतपादन घट रहा है एक्सपोर्ट से अमेरिका से काफी जबरदस्त है EIA का नया आउटलुक आया है उन्होंने अनुमान सवा परसेंट बढ़ा दिया है साल के लिए Bank of America नाच्रल गैस चार डॉलर तक जाता दिख रहा है Morgan Stanley है हालाकि उन्हें नहीं लगता कि इतनी स्ट्रेंथ आएगी पर फिर भी तीन डॉलर के आसपास ही वो कीमतों को टिकता हुआ देख रहे हैं तो अभी कुछ firmness की संभाबना है यहां से और उपर जाने की संभाबना है थोड़ा सा लगता है बहुत varying comments निकल कर आ रहे हैं तो पहले तो साओधी ने कहा कि हम जितने भी यहां पर तेल उत्पादक हैं ना सिर्फ उपेक समू के बलकि जो बाहर भी हैं हम उनसे बात करके कीमतों को stabilize करने की कोशिश करेंगे फिर उन्होंने कहा कि यहां पर volatility नहीं होगी तो हम उत्पादन बढ़ाएंगे फिर रश्या की तरफ से बयान आता है कि हमें नहीं लगता कि यह जो conflict है इससे बहुत जादा risk होगा हो सकता है कीमते नीचे आ जाएं तो हम पलपल देख रहे हैं रश्या और साओधी अरब ने confuse करके रख दिया मार्केट को इसी लिए इतना उदार चड़ाप देख रहा है बट nevertheless अगर हम बात करें एका एक जो correction हमने इस हफते की उचाई से आता हुआ देखा 89 डॉलर्स के पास तक कच्चा तेल गया था हफते की शुरुवात में और वहां से नीचे आया है सबसे बड़ा trigger तो जो कल 0.5% का correction आया वो of course साओधी और रश्या के बीच में जो ये बाच्चीत वारता लाप हुई है उसके वज़ा से आया है एक और चीज़ साओधी अरभिया ने clear की है कि North Asia के उनके जितने customers है उनके साथ जो उन्होंने contract November का किया है वो उसे पूरी तरह से उस commitment को निभाएंगे मतलब वहां पर कोई भी उतपादन में या supplies में कटोती नहीं करेंगे तो ये भी एक बड़ा factor है कि वो अपने clients को खोना नहीं चाते क्योंकि already Asia में Russia उनका पूरा share मार चुका है देखा जाये तो EIA का short term outlook, energy outlook आया है, global tail की demand growth घटती हुई दिखाई दे रही है इस साल और अगले साल दोनों उन्होंने यहाँ पर अपने estimates घटाए है Brent crude का इस साल के लिए जो अनुमान है आदे परसन घटाए है, लेकिन थोड़ी troublesome बात यही है कि अगले साल के लिए उन्होंने अनुमान 7 डॉलर से बढ़ा दिया 95 के आसपास का वो level दे रहे है इसराइल हमास तनाफ जो पहले लग रहा था कि output को लेके चिंताए है वो अब इतनी नहीं दिखाई दे रही है जो risk की बात हो रही थी तो उसके चलते भी हमने देखा है कि काफी हद तक कच्चे तेल की कीमतों में यहाँ कूल आफ देखने को मिला है लेकिन JP Morgan है वो नहीं मानते है उनको लगता है 90 से 110 टॉलर दिखेगा और EIA ने तो जैसे मैंने कहा कि अपना अनुमान अगले साल के लिए बढ़ाती है तक कच्चे तेल पर रखें नजर थोड़ी राथ रीसन डेज में हमें वैसे यहाँ से मिली है और नजर रखें नाचुरल ग्रास के प्राइस मॉवमेंट पर शुक्र रहने हैं यह अपडेट हमार साथ शेयर करने के लिए बढ़ाए